नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। मैं आपके समक्ष मुन्ना कुमार आप लोगों का स्वागत करते हैं। और आज हम बात करने वाले हैं इस टॉपिक को जो इतिहास का टॉपिक है, ठीक है, इतिहास। और बात करेंगे history जिसे बोला जाता है, ट्वेल्व क्लास का है और 2009 का पेपर है। अगर आप इतिहास पूरा नहीं पढ़े हैं, प्राचीन इतिहास जो हो गया, मध्यकालीन इतिहास हो गया, तो आपको प्ले लिस्ट में आपको मिल जाएंगे, पूरा वीडियो आप देख लीजिएगा। उसके बाद यह सेट को लगाइएगा तो आप पूरा जो है एक लाइन से बना पाएंगे, ठीक है। और इस तरीके से मैं बता भी देता हूँ कि आपका रिवीजन हो जाए। 2009 का, 2010 का, 2011 का, 2022 तक पेपर करें, 2023 का जो पेपर होने वाला है उनको भी हम यहाँ पर बताएंगे कि कैसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उनको ध्यान में रखेंगे। जो बच्चे नए हैं उनके लिए आप छोड़ के जाए मत, पहले सुनिए, वीडियो आप देखते हैं और छोड़ के चले जाते हैं, वैसा काम मत कीजिए। आप पूरा वीडियो को पहले देखिए और समझने का प्रयास कीजिए कि मास्टर ने कहा क्या, समझाया क्या और कैसे एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं, मैं दिखाने का प्रयास कर रहा हूँ। ये एग्जाम 2009 का जो पेपर दिया होगा बच्चा, उसके एग्जाम में यही क्वेश्चन है तो सेम टू सेम, यानी प्रीवियस पेपर जो है, प्रीवियस क्वेश्चन में हम पढ़ेंगे। प्रीवियस क्वेश्चन में कैसा मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, यानी एमसीक्यू को बात करेंगे। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन उसका फुल फॉर्म होता है। वह इस समय जो रहता है तीन घंटा पंद्रह मिनट होता है। पंद्रह मिनट जो है ये इसको पढ़ने के लिए दिया रहता है। साथ जो आपको बात लिखी गई है कि सबसे पहले क्या करना है कि पृष्ठ कोड को, पोस्ट कोड जो हो गया आपके पेपर में उसको भरना है साफ तरीके से। यथासंभव विद्यार्थी अपने ही शब्दों में लिखें। यहाँ पर लिखा है चौथा ऑप्शन में, यथासंभव अपने ही शब्दों में उत्तर दें। अपने ही शब्दों में उत्तर देना है, ना कि किताब का छाप का उत्तर देना है। तो अपने ही शब्दों में मास्टर परीक्षा का मतलब ये होता है कि परीक्षा का मतलब ही यही होता है कि बच्चे कितना अपने शब्दों में इस उत्तर को अच्छे तरीके से लिख पा रहे हैं, ठीक है। इसको देखें, साथ में एमसीक्यू करने से पहले हम लोग पूरे को देखेंगे और साथ में प्रयास करेंगे। आइए एमसीक्यू और बढ़ते हैं और ध्यान देते हैं कि कैसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे ओके, अब मैं बात करेंगे यहाँ पर क्वेश्चन नंबर पहला जो है, पहला दिया हुआ है कि पहला क्वेश्चन में महा धम्म महामंत्रों को किसने नियुक्त किया था। धम्म महामंत्रों की बात करें तो धम्म महामंत्रों को नियुक्त करने वाला जो व्यक्ति था वह था अशोक। अशोक यानी ऑप्शन नंबर सौ को टिक लगाएंगे। ए अ का मतलब होता है ए और ब का मतलब बी और स का मतलब सी और द का मतलब होता है डी। यानी ऑप्शन नंबर हम लोग जो है ऑप्शन नंबर सी को टिक लगाएंगे, ठीक है। ऑप्शन नंबर किसको लगाएंगे, सी को। यानी जो महामंत्र होते हैं उनका नियुक्ति जो करने वाला था, महामंत्र का मतलब जो धम्म महामंत्र होते थे, धम्म का मतलब कि जो धर्म के प्रचार के लिए जो महामंत्र होते थे, जैसे आप लोगों ने पढ़ा होगा कि धम्म के महामंत्रों के लिए अशोक जो है प्रचार के लिए बात करता है और अपने पुत्र जैसे महेंद्र और संघमित्री को श्रीलंका विदा करता है अपने प्रचार करने के लिए बौद्ध धर्म को। तो किसने नियुक्त किया था, तो अशोक ने। ऑप्शन नंबर आपका सौ जो हो जाएगा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ें। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या लिखा है इनको हम समझने का प्रयास करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बहुत ही सुंदर बातें बताई गई है, हम इसको दिखा दिखाने का आपको प्रयास करते हैं जिससे आपको समझ में आ जाए, ठीक है। यहाँ पर लिखा है त्रिपिटक साहित्य, ठीक है, त्रिपिटक साहित्य है, क्या है भैया? त्रिपिटक जो साहित्य है वह जैन, जैन धर्म का है, बौद्ध धर्म का है, सौर धर्म का है या वैष्णव धर्म का है। तो त्रिपिटक जब भी बात करेगा तो त्रिपिटक का मतलब होता है तीन पुस्तक से संबंधित है। त्रि कहा, पिटक कहा, तो समझ लीजिए कि बौद्ध धर्म से संबंधित है। ऑप्शन नंबर बी आपका जो हो जाएगा राइट हो जाएगा। यहाँ तक कोई दिक्कत है, कोई समस्या है तो आप ज़रूर कमेंट करेंगे। ये मेरा पहला वीडियो है जो एमसी के लिए बना रहे हैं और लास्ट तक आपका वीडियो पूरा बनेंगे और प्ले लिस्ट में बहुत सारे वीडियो दिए गए हैं, वहाँ से आप जाकर देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर बात करेंगे कि कनिष्क की राजरोहण तिथि कब हुई थी। राजरोहण की बात करेंगे, ऑप्शन नंबर तीसरा जो राइट है, देखिए यहाँ पर देख पा रहे हैं, तो कनिष्क का जो है राजरोहण, राजरोहण का मतलब होता है राज अभिषेक। राज अभिषेक कब होता है, यह क्वेश्चन भाई कई बार एग्जाम में पूछा गया है। और कनिष्क ने जो है शक संवत को चलाया था, कब, कौन सा संवत को? शक संवत को। पूछा जाएगा कि शक संवत किसने चलाया था, तो कनिष्क ने चलाया था। कब चलाया था, तो अठहत्तर ईसा ईस्वी में। कब? अठहत्तर ईस्वी में, और उसी समय राजरोहण हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी जो हो जाएगा राइट हो जाएगा, यानी अठहत्तर ईस्वी में कनिष्क का राज अभिषेक होता है, यानी राजरोहण किया जाता है तिथि के डेट में। और शक संवत किसने चलाई थी, तो अशोक ने चलाई थी। कब चलाई थी, तो यही अठहत्तर ईस्वी में ही शक संवत चलाई गई थी। इस बातों को ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या लिखा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा है कि महाभारत, महाभारत का अपना नाम भली भांति जानते हैं। महाभारत युद्ध कितने दिन तक चला था? जो महाभारत का युद्ध था, महाभारत की बात करेंगे, जो आपने देखा होगा कृष्ण जी की बातें, और कृष्ण जी, अर्जुन जी, और उसमें दुर्योधन जो रहता है, उन उस महाभारत की बात हो रही है कि महाभारत कितने दिन तक चला था, कितने दिन में समाप्त हो गया, तो ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा राइट, यानी द, यानी अट्ठारह दिन तक चला था। कितने दिन तक? अठारह दिन तक। कोई दिक्कत है यहाँ पर? अगर कोई दिक्कत है मेरे दोस्त, मेरे भाई, तो आप ज़रूर कमेंट करें, आ, मैं बताने का प्रयास करूँगा। अगला क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है कि महावीर ने पार्श्वनाथ के सिद्धांतों में नया सिद्धांत क्या जोड़ा। पार्श्वनाथ ने सिद्धांत कितने दिए थे, तो पार्श्वनाथ ने चार सिद्धांत दिए थे। कई बार क्वेश्चन पूछा जाए जाता है कि पार्श्वनाथ ने कितने सिद्धांत दिए थे, चार सिद्धांत दिए थे। पार्श्वनाथ की बात करें तो ये तेईसवें तीर्थंकर थे और महावीर स्वामी जो थे वह चौबीसवें तीर्थंकर थे। कौन से तीर्थंकर? चौबीसवें। तीर्थंकर का मतलब होता है संस्थापक से बताया जाता है, यानी महावीर स्वामी जो थे वास्तविक संस्थापक बोला जाता है और अंतिम संस्थापक बोला जाता है। महावीर स्वामी ने, महावीर स्वामी ने एक, एक जो नया नया जो, नया की बात करें, नया सिद्धांत जोड़ा था वह था ब्रह्मचर्य। चार सिद्धांत पहले से ही थे, ठीक है। चार सिद्धांत जो जोड़ने वाले थे वह पार्श्वनाथ थे, और पार्श्वनाथ में एक नया सिद्धांत जो जोड़ते हैं, जोड़ता है वह थे महावीर स्वामी, और वह कौन सा सिद्धांत था? वह ब्रह्मचर्य, यानी ऑप्शन नंबर आपका डी जो हो जाएगा राइट हो जाएगा। यहाँ तक कोई दिक्कत है? अगर ज़्यादा फास्ट बोल रहे हैं, अगर समझ में नहीं आ रहा है, मुझे ज़्यादा आवाज़ तेज़ लग रही है, तो आप एक बार ज़रूर कमेंट करेंगे, सर आपका आवाज़ जो है ज़्यादा है, मैं उससे प्रयास करूंगा कि थोड़ा सा कम स्लो में बताऊं और समझाने का प्रयास करूं। सबसे पहले बात करेंगे, यहाँ पर बात करें, अगला क्वेश्चन है सिक्स क्वेश्चन में बात करेंगे। सिक्स क्वेश्चन एकदम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पर सिक्स क्वेश्चन को लेते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है, बड़ा कर लेते हैं हम थोड़ा सा। बड़ा करने के बाद लिखा है कि पुर्तगालियों ने गोवा पर, ठीक है, पुर्तगालियों ने गोवा पर कब अधिकार किया था? जो पुर्तगाली थे, सबसे पहले भारत में आने वाले कौन थे? पुर्तगाली थे। ये भी एक ऑप्शन में याद रखेंगे। सबसे पहले भारत में आने वाले कौन थे? पुर्तगाली। और सबसे पहले आने वाले जो व्यक्ति थे वास्को डी गामा। कौन थे? वास्को डी गामा। डीबा वाला नत याद कीजिएगा मेरे दोस्त, डी गामा याद करिएगा, वास्को डी गामा जो कहाँ का रहने वाला था? पुर्तगाल का। और सबसे पहले वह किस राज्य में आता है? तो केरल के कालीकट बंदरगाह पर आता है। आप नौ क्लास का किताब पढ़े होंगे, भौगोलिक खोज। कौन सा खोज? भौगोलिक खोज। नौ क्लास का पहला चैप्टर का नाम है भौगोलिक खोज, उसमें आपको पढ़ाया गया, मास्टर ने पढ़ाया होगा। तो आप सोचेंगे सर जी नौ क्लास का इंटर में पूछा है। जी नौ क्लास का इंटर में पूछ रहा है, आप ध्यान से सुने और अच्छे से पढ़ें, आपको बताया क्या जा रहा है। ये एग्जाम में क्वेश्चन आया था 2009 के पेपर में, 2009 का जो पेपर था उसमें यह क्वेश्चन पूछा गया है। और फिर मैं दिखाऊंगा कि आपके 2010 में, 2012 के क्वेश्चन में यही जो क्वेश्चन है रिपीट होते हैं, आते रहते हैं। तो एक बार पढ़ने के बाद मेरे दोस्त, एक बार पढ़ने के बाद, समझने के बाद दोबारा आप मारिएगा तो आपके क्वेश्चन कहीं नहीं जाने वाले हैं। तो आप एक बार समझते जाइएगा, ठीक है। जो भी कमेंट कर रहे हैं बहुत बहुत धन्यवाद मेरे दोस्त। अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। लिखा है सहायक संधि की नीति क्रियान्वित की थी किसने? जो सहायक संधि था उसको क्रियान्वित करने वाले कौन थे? सात का ऑप्शन, सात जो है आपका ऑप्शन नंबर जो हो जाएगा D. D is the correct answer, D is the correct answer, यानी डलहौजी ने ही सहायक संधि नीति को क्रियान्वित की थी। क्रियान्वित का मतलब होता है लागू किया था, या इसे भी पूछ देगा सहायक संधि किसने लागू किया था, तो वह था डलहौजी। कौन था? डलहौजी। कौन था? डलहौजी। याद रखेंगे डलहौजी। सहायक, सहायक संधि नीति किसने क्रियान्वित की थी? डलहौजी। ऑप्शन नंबर आपका डी जो हो जाएगा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट बात करें कि अवध में, कहाँ? अवध में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? अवध में, यानी बात करें सबसे पहले अठारह सौ सत्तावन जो है सिपोही विद्रोह के नाम से जाना जाता है। किसके विद्रोह से? सिपोही विद्रोह के नाम से जाना जाता है। और सबसे पहले मंगल पांडे इस विद्रोह को करते हैं, ठीक है। मेरठ से स्टार्ट, स्टार्ट होता है दस मई अठारह सौ सत्तावन को मेरठ से स्टार्ट होता है। तो ये पूछ रहा है कि अवध से, कहाँ से? अवध। अवध की बात करें जो यूपी राज है, अवध का मतलब यूपी राज।
यूपी राज्य की क्वेश्चन पूछ रहा है कि यूपी से पहले सबसे पहले किसने नेतृत्व किया था अठारह सौ सत्तावन की? अगर बिहार से पूछेगा तो वीर कुंवर सिंह थे। कौन थे? वीर कुंवर सिंह। अगर पटना से पूछेगा तो पटना से पीर अली थे। कौन थे? पीर अली। लेकिन यहाँ पूछ रहा है कि अवध से, अवध मतलब यूपी से पूछ रहा है, यूपी के क्षेत्र से अठारह सौ सत्तावन में किसने नेतृत्व किया था, किसके दे, देखरेख में चालू हुआ था? तो वह थे बेगम हजरत महल। याद रखेंगे, अवध में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के नेतृत्व में बेगम हजरत महल ने नेतृत्व किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करेंगे। यहाँ पर अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह कब आरंभ हुआ था? अभी मैंने बताया था कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह जो होता है वह 10 मई को स्टार्ट होता है। 10 मई को मेरठ से। कहाँ से? मेरठ, मेरठ से। कहाँ से? मेरठ से 10 मई को स्टार्ट होता है। ठीक है, मेरठ से जो है 10 मई का स्टार्ट होता है। तो ऑप्शन नंबर आपका अ जो हो जाएगा राइट हो जाएगा। अ का मतलब का ए, अ का मतलब का ए, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दसवां क्वेश्चन क्या है उसको हम समझने का प्रयास करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या लिखा है? लिखा है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन माने जाते हैं? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक किसे माना जाता है? तो मानने वाले व्यक्ति थे। दस का ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, दस का ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा ए ओ हुम। ए ओ हुम थे। यह कांग्रेस पार्टी की जो कांग्रेस होती है अठारह सौ, अठारह सौ पचासी, ठीक है, सत्रह, अठारह सौ पचासी ईस्वी में, पचासी ईस्वी में कांग्रेस पार्टी की स्थापना होती है। अठारह सौ पचासी ईस्वी में कांग्रेस पार्टी राष्ट्रीय, राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी की स्थापना कब होती है? अठारह सौ पचासी में। और ए हो हुम जो रहते हैं इनके संस्थापक रहते हैं। ए हो हुम जो थे ये पहले आईसीएस अधिकारी थे। कौन से अधिकारी? जो आज यूपीएससी अधिकारी के रूप में जानते हैं, आईएएस पहले आईसीएस अधिकारी बोला जाता था, वह पहले से आईसी, आईसीएस अधिकारी जो रिटायर थे। ठीक है, ए ओ हुम यह जो थे कांग्रेस जो कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक किन्हें माना जाता है? तो ए ओ हुम को। यहाँ तक क्लियर है। ठीक है, आगे क्वेश्चन बढ़ते हैं। लिखा है कि विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? विजयनगर साम्राज्य की स्थापना जो करने वाले व्यक्ति थे, आप भली भली जानते हैं, भली भांति कि हरिहर और बुक्का, हरिहर और बुक्का जो थे ये जो थे दो भाई थे। और विजय साम्राज्य की जो थी वह अपने नदी जो कृष्णा और गोदावरी का क्षेत्र था वहाँ तक इनका क्षेत्र विस्तार था। याद रखेंगे, विजय साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? तो हरिहर बुक्का जो व्यक्ति थे, दो भाई थे, उन्होंने विजय न-, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या लिखा है आइए देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करें, बारहवां क्वेश्चन, बारह क्वेश्चन में क्या दिया है इनको हम देखने का प्रयास करते हैं। इधर मिटा लेते हैं, आइए मिट गया। अब बात करते हैं, लिखा है उत्तर भारत में भक्ति आंदोलन का आरंभ किस संत ने किया था? यानी उत्तर भारत की बात करें, उत्तर भारत जो देखेंगे अब किसी को पता ही नहीं होगा कि उत्तर भारत किसे कहते हैं। तो उत्तर भारत जिसे कहते हैं, मैं इसे दिखाने का प्रयास कर रहा हूँ। ये जो है आपका छोटा सा प्यारा सा ये आपका भारत हो गया। उत्तर भारत जो होते हैं, आप भली बात याद रखिएगा कि ये उत्तर है, ये आपका पूरब है, ये दक्षिण है और ये आपका पश्चिम है। याद रखेंगे उत्तर का भारत बोल रहा है, उत्तर का तो उत्तर भैया इधर हो गया, भारत की नहीं हो गया। उत्तर भारत की बात कर रहे हैं तो उत्तर भारत में भक्ति आंदोलन का आरंभ किस संत ने किया था? कौन सा ऐसा संत था जिसने उत्तर भारत में क्या किया था? भक्ति आंदोलन का आरंभ किया था। भक्ति आंदोलन का आरंभ करने वाले जो व्यक्ति थे आपका रामानंद। कौन थे? रामानंद। रामानंद की बात करेंगे तो रामानंद जो व्यक्ति थे, इन्होंने भक्ति उत्तर भारत में भक्ति आंदोलन का आरंभ करते थे, किया करते हैं। ठीक है, यहाँ पर याद रहेगा, कोई दिक्कत है? रामानंद ऑप्शन नंबर सौ जो हो जाएगा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करते हैं कि कैप्टन हॉकिंस, कैप्टन हॉकिंस किस मुगल शासन के दरबार में आया था? कैप्टन जो था, कैप्टन हॉकिंस जो था, यह किस मुगल शासक के दरबार में आया था? यह कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। ये जो आया था सबसे पहले, ये आने वाला पहले पहले आने वाला था वह औरंगजेब के दरबार में, लेकिन औरंगजेब की मृत्यु हो गई थी। औरंगजेब की मृत्यु 1707 ईस्वी में हो जाती है। याद रखेंगे 1707 में औरंगजेब की मृत्यु हो जाती है। लेकिन यहाँ पर बात करेंगे उसका जो पुत्र था वह था जहांगीर, ठीक है। और जब पुत्र पिता मर जाता है तो उसका पुत्र बचता है, इसलिए कैप्टन हॉकिंस जो होते हैं वह जहांगीर के दरबार में आते हैं। यानी ऑप्शन नंबर आपका जो हो जाएगा बी इज करेक्ट आंसर. किसके दरबार में कैप्टन हॉकिंस किस मुगल शासक के दरबार में आए थे? तो जहांगीर के। लेकिन चले थे किस दरबार में आने के लिए? औरंगजेब के। औरंगजेब के मृत्यु हो जाती है तो उसका पुत्र बचता है कौन? जाह जहांगीर, ठीक है। जहांगीर जो है उसका पुत्र बढ़ता है तो इन्हीं के दरबार में आते हैं। ये नहीं होगा, ये ऑप्शन राइट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ तो कोई दिक्कत है, कोई समस्या है तो बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पर बात करेंगे, लिखा है निम्नलिखित में अकबर किस पर अधिकार कर सकता है? लिखा है कि निम्नलिखित में अकबर किस पर अधिकार नहीं कर सका। अकबर जो है किस पर अधिकार नहीं कर सका है, यह क्वेश्चन पूछा गया है। वह पूछा है कि मेवाड़ पर नहीं कर, कर चुका, कि भाई मारवाड़ पर नहीं, चित्तौड़ पर नहीं, कि जोधपुर पर नहीं, किस पर वह अधिकार नहीं कर सका। जो अकबर जो था किस इस चारों क्षेत्रों में से किस पर अधिकार नहीं कर चुका, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो ये जो था ये मेवाड़ पर जो है यह जो था अधिकार नहीं कर चुका था, तो ऑप्शन नंबर आपका ए जो हो जाएगा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर पढ़ते हैं कि निम्नलिखित में कौन मुगल बादशाह आलमगीर के नाम से जाना जाता है। तो आलमगीर के नाम से जानने वाला जो व्यक्ति था वो आप जो जानते होंगे कि औरंगजेब को ही आलमगीर के नाम से जाना जाता है, याद रखेंगे। आलमगीर, औरंगजेब का दूसरा नाम क्या था? आलमगीर। तो ऑप्शन नंबर आपका सौ जो हो जाएगा राइट हो जाएगा, याद रखेंगे। यहाँ तक तो कोई दिक्कत है तो बताइए। यहाँ पर बात करेंगे गंगवेट ऑफ इंडिया का निर्माण कब हुआ था? याद रखेंगे gateway, gateway of India, gateway लिखा है, ठीक है, गंगवट नहीं लिखा है मेरे दोस्त, इसके लिए sorry. Gateway of India, gateway of India का निर्माण कब हुआ था? गेटवे ऑफ इंडिया जो है इसका निर्माण कब होता है? यानी सोलह का ऑप्शन जो आपका राइट हो जाएगा, राइट आंसर याद रखेंगे, राइट का मतलब होता है सही, राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में। उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण होता है, याद रखेंगे। सत्रह ऑप्शन की बात करेंगे, सत्रह जो ऑप्शन हो जाएगा आपका 1942 में कौन सा आंदोलन हुआ था? तो आप जानते हैं, भली भांति जानते होंगे कि 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन हुआ था, यानी ऑप्शन नंबर द जो हो जाएगा राइट हो जाएगा। कोई दिक्कत है? आगे बात करेंगे कि दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? क्वेश्चन 18 का क्वेश्चन है कि दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? तो ये देने वाले व्यक्ति बहुत ही साधारण व्यक्ति थे। साधारण व्यक्ति का मतलब क्या? ये जो कहने वाले कि दिल्ली चलो, दिल्ली चलो, दिल्ली चलो, यह नारा जो देने वाले थे वह आपके थे कौन? आपका देने वाले जो नारा थे वह थे सुभाष चंद्र बोस। किसने? सुभाष चंद्र बोस ने कहा कि दिल्ली चलो। कहाँ चलो भैया? दिल्ली चलो। ना महात्मा गांधी ने कहा था, ना जवाहरलाल नेहरू ने, ना राजेंद्र प्रसाद ने कहा था, ये सुभाष चंद्र बोस ने कहा था कि दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? तो सुभाष चंद्र बोस। यानी 18 का क्या हो जाएगा? The is the right answer. जबकि अब बात करेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या लिखा है? अब बात करेंगे उन्नीसवां क्वेश्चन की ओर। तो उन्नीसवां क्वेश्चन में लिखा है कि भारतीय, ठीक है, भारतीय संविधान की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो प्रारूप समिति की बात करेंगे तो बी राव अंबेडकर, यानी ऑप्शन नंबर डी जो हो जाएगा राइट हो जाएगा। और संविधान निर्माता की बात करेंगे तो यही भीमराव अंबेडकर हो जाएगा। संविधान लिखने वाले व्यक्ति यही थे भीमराव अंबेडकर। और इनका जन्म चौदह अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे में महू मध्य प्रदेश में होता है, यह भी बात ध्यान रखेंगे। चौदह अप्रैल को, ठीक है ना, अंबेडकर जयंती के रूप में मनाया जाता है, ठीक है। चौदह अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी में महू मध्य प्रदेश में इनका जन्म होता है, इसलिए चौदह अप्रैल को अंबेडकर जयंती मनाया जाता है। ये भी क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं, तो याद रखेंगे। बीसवा क्वेश्चन, बीसवा क्वेश्चन की ओर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर लिखा है कि भारतीय संविधान के अनुसार संप्रभुता निहित है। संप्रभुता किसमें निहित है भैया?
निहित की बात कर रहे हैं तो बीस का ऑप्शन जो हो जाएगा आपका ऑप्शन संविधान में, किसमें? ये संविधान में सन सन प्रभुता जो है, प्रभुता जो है निहित है संविधान। ऑप्शन नंबर डी जो हो जाएगा राइट हो जाएगा, नहीं द राइट हो जाएगा। लिखा है यहाँ पर बहुत ही सुंदर ऑप्शन, ऑप्शन के साथ सुंदर क्वेश्चन दिया है कि राखल दास बनर्जी मोहनजोदड़ो के अवशेष किस वर्ष मिले थे? यानी राखल दास बनर्जी ने मोहनजोदड़ो की खुदाई कब करवाई थी? तो आप जानते हैं कि सबसे पहले राखल दास बनर्जी, राखल दास बनर्जी और एक थे दयाराम साहनी। दयाराम साहनी ने हड़प्पा की खुदाई करवाई थी, जबकि राखल दास बनर्जी ने मोहनजोदड़ो की खुदाई कराई थी। दयाराम साहनी ने हड़प्पा की खुदाई जो है 1921 में कराई थी, जबकि मोहनजोदड़ो की खुदाई जो हुई थी 1922 में। तो यहाँ पर मोहनजोदड़ो की बात करें तो ऑप्शन नंबर सी जो हो जाएगा राइट हो जाएगा, सी जो होगा ऑप्शन नंबर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ें, सिंधु घाटी सभ्यता के विशाल स्नानागार के अवशेष कहाँ से प्राप्त हुए हैं? विशाल स्नानागार, स्नानागार का मतलब होता है कि जहाँ पर नहाने के प्रमाण मिले हैं स्नानागार। और विशाल अन्न के भंडार कहेगा तो जहाँ पर अन्न, अन्न रखे जाते थे उनको अन्नागार बोला जाता है। और जहाँ पर स्नानागार की बात करेगा जहाँ पर नहाने की होती थी, तो सिंधु घाटी सभ्यता में विशाल स्नानागार कहाँ से मिले हैं? विशाल स्नानागार की बात हो रहा है तो स्नानागार जो थे वह मोहनजोदड़ो से मिले हैं। कहाँ से? मोहनजोदड़ो से। मृतकों का टीला किसको कहा जाता है? तो मोहनजोदड़ो के। जबकि विशाल, विशाल अगर क्वेश्चन पूछेगा कि विशाल अन्नागार कहाँ से मिले हैं तो वह हड़प्पा से। और विशाल स्नानागार पूछ दिया, अन्नागार पूछेगा तो हड़प्पा, स्नानागार पूछा तो मोहनजोदड़ो। याद रखेंगे, कोई दिक्कत है, कोई समस्या। अब बात करते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन की 16 महाजनपदों में सबसे शक्तिशाली महाजनपद कौन था? तो 16 महाजनपदों में से सबसे शक्तिशाली महाजनपद जो था वह मगध था। आपने कई बार एग्जाम में पढ़े होंगे कि मगध सबसे शक्तिशाली शासक था। यह मगध का उत्कर्ष कैसे हुआ आप नहीं देखें तो मेरा प्ले लिस्ट में जाकर एंशिएंट history पढ़िए, आपको पूरा मिलेगा। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है कि अर्थशास्त्र और इंडिका से किस राजवंश के विषय में जानकारी मिलती है? अर्थशास्त्र जो है पुस्तक का नाम है, इसको लिखने वाले जो थे कौटिल्य, जिसे विष्णुगुप्त और चाणक्य के नाम से जाना जाता है। और इंडिका पुस्तक जो लिखने वाले थे मेगास्थनीज। ये दोनों पुस्तक है किस राजवंश के विषय में जानकारी देती है? क्या मौर्य वंश या कुषाण वंश या सातवाहन वंश या गुप्त वंश? यहाँ पर बात करेंगे बहुत ही सुंदर ऑप्शन, ये जो है मौर्य वंश की जानकारी देते हैं। कौन से वंश की? मौर्य वंश की, क्योंकि मौर्य वंश में ही ये दोनों व्यक्ति थे, ठीक है, तो मौर्य वंश की जानकारी देते हैं, याद रखेंगे, कोई दिक्कत अभी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या लिखा है? नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा है आपका, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करेंगे।
लिखा है कि किस शिला लेख में अशोक के कलिंग विजय के उल्लेख मिले हैं? कौन से शिलालेख में जो कलिंग विजय का उल्लेख मिलते हैं? तो इनका जो है यह तेरहवें शिलालेख में कलिंग का वर्णन मिलता है। ठीक है, कलिंग जो युद्ध होता है, कलिंग का युद्ध जो होता है, जो कलिंग युद्ध जो है उड़ीसा में पड़ता है, वहीं पर युद्ध होता है और उसी समय अशोक का हृदय परिवर्तन हो जाता है, तो उसका वर्णन जो है तेरहवें शिलालेख में देखने को मिलता है। कौन सा शिलालेख में? तेरहवें। अब बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर की आईने ए अकबरी कितने भागों में विभक्त किया गया है? आईने ए अकबरी जो है यह कितने भागों में विभक्त किया गया है? तो यह विभक्त किया गया है पांच भागों में। कितने भागों में? पांच भागों में। ऑप्शन नंबर जो आपका द जो हो जाएगा वह राइट हो जाएगा। यहाँ पर बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सत्ताईसवां क्वेश्चन है, लिखा है कि औरंगजेब, औरंगजेब ने अपनी जीवन अंतिम भाग बिताया था कहाँ? जो औरंगजेब जो था, औरंगजेब ने अपने जीवन का अंतिम भाग कहाँ बिताया था, किस क्षेत्र में बिताया था? तो आप लोग जानते होंगे कि औरंगजेब जो था वह, वह जो था दक्षिण भारत जो गया था लड़ने के लिए और दक्षिण भारत में ही समाप्त हो जाता है, यानी ऑप्शन नंबर आपका द जो हो जाएगा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या लिखा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में आप लोग बात करेंगे, यहाँ पर देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ठीक है, थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर दिखा है, यहाँ पर लिखा है कि भैया स्थापत्य कला का सबसे अधिक विकास किस समय हुआ था? जो स्थापत्य कला होती है, स्थापत्य कला क्या कहा जाता है पहले समझिए। स्थापत्य कला का मतलब होता है कि जो भवनें बनती है, जो भवने का निर्माण होता है, शिलालेख, इस, इस सब का जो मूर्तियाँ बनती हैं, स्थापत्य कला मतलब वैसे चीज़ का निर्माण होता है। तो किसके शासनकाल में हुआ था? क्या अकबर के शासनकाल में, क्या जहांगीर के शासनकाल में, शाहजहाँ के शासनकाल में या औरंगजेब के शासनकाल में? तो इसका ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा सौ, यानी शाहजहाँ के शासनकाल में स्थाप-, स्थापत्य कला का जो होता है अधिक विकास होता है, यानी 28 का ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी 100 हो जाएगा, यानी कितना हो जाएगा 100, यानी ऑप्शन नंबर सी को करेक्ट करेंगे। लिखा है नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करेंगे, लिखा है कि शेख मोइनुद्दीन चिश्ती, शेख मोइनुद्दीन चिश्ती जो है, चिश्ती की दरगाह कहाँ है? मोइनुद्दीन जो थे इनकी दरगाह कहाँ है? दिल्ली में है, आगरा में है, फतेहपुर सीकरी में है, अजमेर में है। तो शेख मोइनुद्दीन चिश्ती जो थे इनका दरगाह जो है यह आपका जो है अजमेर में है। कहाँ है? अजमेर में। ऑप्शन को याद रखेंगे कि शेख मोइनुद्दीन चिश्ती का दरगाह अजमेर में है। ऑप्शन जो हो जाएगा डी हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे कि ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी। ये कई बार पढ़ाया गया है कि ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना सोलह सौ ईस्वी में होती है। ऑप्शन नंबर ए जो हो जाएगा राइट हो जाएगा, यानी अ जो हो जाएगा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करेंगे कि किस भारतीय शासक को नेपा नेपोलियन की संज्ञा दी जाती है। कौन से भारतीय ऐसे शासक है जिसे नेपोलियन की संज्ञा दी जाती है? तो हमने बड़ी बारी पढ़ा था कि वह समुद्रगुप्त था। कौन था भैया? समुद्रगुप्त। समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहकर संबोधित किया गया है। तो आपका ऑप्शन नंबर सी जो हो जाएगा राइट हो जाएगा। यही जो व्यक्ति थे जब से वीणा बजाते हुए इनको सिक्के पर देखा गया है, ठीक है। समुद्रगुप्त की बात करेंगे। अगला बात करेंगे कि एलोरा तथा एलोरा के कैलाश मंदिर, कहाँ के? एलोरा के जो कैलाश मंदिर है, इनका निर्माण किस राजवंश ने किया था? यानी एलोरा का जो मंदिर है वह किस राजवंश ने किया था? क्या चालुक्यों ने किया था, क्या चोल ने किया था, क्या पल्लव ने किया था, या राष्ट्रकूट ने किया था? यानी बत्तीस का जो है, बत्तीस का ऑप्शन नंबर जो आ जाएगा आपका ड, यानी यह जो करने वाले थे ये जो थे राष्ट्रकूट थे। कौन थे? राष्ट्रकूट। ऑप्शन नंबर जो ड हो जाएगा राइट, यानी राष्ट्रकूट ने एलोरा कैलाश मंदिर का निर्माण करवाया था, ठीक है, याद रखेंगे। क्वेश्चन पूछा गया कि स्तूप किस किस धर्म से संबंधित है? तो हमने बताया था कि स्तूप जो होते थे इस तरीके से संबंधित है, कौन से धर्म से? बौद्ध धर्म से। और स्तूप में जो होते थे उनकी अस्थियाँ रखी जाती थी। अस्थियाँ का मतलब क्या कि जो मर गए हैं तो उनको जलाने के बाद जो अस्थियाँ बचती हैं तो उनको यहाँ में संरक्षण के रूप में रख दिया जाता था। तो स्तूप जो है वह बौद्ध धर्म से संबंधित है। यहाँ तक नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या लिखा है, चौंतीसवां क्वेश्चन, ठीक है, चौंतीसवां क्वेश्चन की बात करेंगे। यहाँ पर देखिए आप चौंतीसवां क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर लिखा है अलबरूनी, अलबरूनी किसके साथ भारत आया था? अलबरूनी जो था वह किसके साथ भारत आया था? इन बातों को याद रखेंगे। तो अलबरूनी जो आया था वह किसके साथ भारत आया था, किसके साथ, याद रखेंगे, यह आया था मोहम्मद गजनवी के साथ। मोहम्मद गजनवी के साथ यह भारत आया था अलबरूनी। अलबरूनी, ठीक है ना, अलबरूनी किसके साथ आया था? तो मोहम्मद गजनवी के साथ आया था। ये कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करेंगे और ये आपका 40 इसमें क्वेश्चन है, इनको हम पढ़ लेते हैं और समाप्त करते हैं, ठीक है। 2009 के पेपर में 40 क्वेश्चन पूछे जाते थे, ठीक है। तो 40 क्वेश्चन को हम आज आज देख लेंगे, समाप्त कर लेंगे और उसके बाद आगे बात करेंगे। लिखा है इब्नी बतूता किस देश का निवासी था? इब्नी बतूता जो था यह मोरक्को का निवासी था, यानी ऑप्शन नंबर सी जो हो जाएगा राइट हो जाएगा, ठीक है। अगर आप बात करें कि मुस्लिम लीग के, मुस्लिम लीग के संस्थापक किस बरस हुई थी, जो मुस्लिम लीग की स्थापना होती है किस बरस होती है, तो मुस्लिम लीग की स्थापना जो होती है याद रखेंगे आपका 1906 में, यानी ऑप्शन नंबर ब जो हो जाएगा राइट हो जाएगा, यानी बी ऑप्शन इसका राइट है। आप पढ़े होंगे कि जलियांवाला बाग हत्याकांड किस वर्ष हुआ था, तो आप जानते हैं कि 13 अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को अमृतसर में जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। 10 क्लास में आपको पढ़ा दिया गया होगा भारत का राष्ट्रवाद, भारत का राष्ट्रवाद आप पढ़े होंगे तो उसमें पढ़ा दिया होगा कि जलियांवाला बाग हत्याकांड क्यों हुआ था। तो 10 क्लास के क्वेश्चन कई इसमें पूछे गए हैं इंटर वाले में। तो जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था, तो उन्नीस सौ उन्नीस में, यानी अ ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। लिखा है कि डांडी किस राज्य में स्थित है? जो डांडी है, डांडी यात्रा आप लोग सुने होंगे कि महात्मा गांधी ने डांडी यात्रा कर कर नमक सत्याग्रह तोड़ा था, नमक को नमक सत्य नमक बनाकर नमक सत्याग्रह को तोड़ा था। तो ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, ये जो हो जाएगा किस राज्य में था, यह किस राज्य में था, डांडी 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 किस राज्य में स्थित है, डांडी किस राज्य में स्थित है, डांडी किस राज्य में स्थित है, ये कई बार क्वेश्चन पूछा गया है। तो ऑप्शन नंबर आपका गुजरात, यह गुजरात जो है आपका तटीय क्षेत्र है। ऑप्शन नंबर सी यानी गुजरात में जाकर यह नमक डांडी यात्रा, समुद्र से जो नमक बनाया जाता है, आप लोग जानते होंगे कि नमक की खेती भी होती है। आप नहीं देखें तो वीडियो आप देखिए मेरे प्ले लिस्ट में जाकर। तो ऑप्शन नंबर आपका जो है जाएगा सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि पूना समझौता किस वर्ष हुई थी। तो पूना समझौता की बात करेंगे तो ये जो आपका ऑप्शन जो हो जाएगा ए 1932 में पूना समझौता हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, निम्नलिखित में किसका प्रकाशन अब्दुल कलाम आज़ाद ने किया था, यानी कौन से पुस्तक का जो है अब्दुल कलाम अब्दुल अब्दुल कलाम आज़ाद ने प्रकाशन किया था, यानी प्रकाशित किया था। तो इसका ऑप्शन जो हो जाएगा right Young India, Young India जो है अब्दुल कलाम आज़ाद ने प्रकाशित किया था। यानी आज का वीडियो आपको कैसा लगा मेरा दोस्त, तो आप एक बार ज़रूर कमेंट करें और बताएं कि आपको वीडियो कैसा लग रहा है।